Welcome to my video. आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी भी cisco Router के ऊपर Cisco Discovery Protocol को कैसे इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। तो ये एक आसान सा तरीका है, उसके लिए आप कोई भी cisco का राउटर ले सकते हैं। मैं यहाँ पर Cisco packet tracer free version को यूज़ कर रहा हूँ। मेरे पास उसमें जो भी राउटर होगा उसको मैं यूज़ करूँगा, लेकिन ये जो कमांड्स है हर किस्म के cisco के राउटर के ऊपर वर्क करेगी। यहाँ पर मेरा ये cisco का राउटर ऑन हो रहा है। मैंने बिल्कुल फ्रेश राउटर लिया ताकि जो भी मैं टेस्टिंग कर सकूँ आपको नज़र आए कि मैंने पहले से कुछ भी कॉन्फ़िगर नहीं किया हुआ। तो सबसे पहले मैं इनेबल मोड में जाऊंगा, उसके बाद मैं कॉन्फ़िगरेशन मोड में जाऊंगा, उसके बाद जिस भी इंटरफेस के आप Cisco Discovery Protocol बंद करना चाहते हैं उस इंटरफेस को आप सिलेक्ट करेंगे। मैं यहाँ पर गीगाबिट ईथरनेट ज़ीरो स्लैश ज़ीरो स्लैश ज़ीरो को सिलेक्ट कर रहा हूँ। जो Cisco Discovery Protocol है वो बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल होता है, वो कमांड ऑलरेडी रन होती है। उसको बंद करने के लिए आसान सा तरीका है कि उस कमांड से पहले आप नो लिख दें, तो उसके बाद आपने वो कमांड लिखनी है जो भी है, cisco नो cdp enable. ये क्या करेगी, आपका जो Cisco Discovery Protocol है उसको डिसेबल कर देगी। तो ये एक छोटी सी कमांड है, लेकिन ये कमांड सिर्फ cisco के राउटर्स के ऊपर वर्क करती है। आप किसी दूसरे राउटर के ऊपर अगर कॉन्फ़िगर करेंगे जो cisco का नहीं है तो ये कमांड रन नहीं करेगी, क्योंकि ये जो प्रोटोकॉल है सिर्फ cisco का है, cisco की प्रोप्राइटरी है, cisco के राउटर्स के ऊपर ही वर्क करता है। तो सिंपल सी कमांड है नो cdp enable. इसके बाद आप एंटर कर देंगे, आपकी जो भी आज की सेटिंग्स थी वो हो चुकी है। आपने आसानी सिंपल सी एक कमांड की मदद से Cisco Discovery Discovery Protocol को अपने राउटर के स्पेसिफिक पोर्ट के लिए उसको डिसेबल कर दिया। तो आज की वीडियो से सिर्फ इतना ही। उम्मीद है कि आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप इसी तरह की मेरी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबा दें ताकि मेरी नई आने वाली सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले।